Seven one. अब तक कोरोना वायरस पॉजिटिव लोगों के कुल 321 मृत्यु के प्रकरण हमारे सामने आए हैं। कल ग्यारह हजार, कल तेरह हजार दो सौ चौंसठ सैंपल्स की जांच की गई। अब तक का ये हाईएस्ट था। कल हमने तेरह हजार से अधिक सैंपल्स की जांच की, तेरह हजार दो सौ चौंसठ। और अब तक प्रदेश में कुल जो सैंपल्स की टेस्टिंग हुई है उसकी संख्या चार लाख क्रॉस हो गई। अब तक हमारे प्रदेश में चार लाख चार हजार छः सौ सैंतीस सैंपल्स की जांच हो चुकी है। और जो पॉजिटिविटी रेट आ रहा है, पॉजिटिविटी का हमारा जो धनात्मक है उसका जो प्रतिशत आ रहा है वो इस समय दो दशमलव आठ सात प्रतिशत है। हमारे प्रदेश में पॉजिटिविटी का रेट कुल 2.87% आ रहा है। इस समय आइसोलेशन वार्ड में 5,375 लोग रखे गए हैं, जिनका विभिन्न चिकित्सालयों में और चिकित्सा महाविद्यालयों में इलाज चल रहा है। फैसिलिटी क्वारंटाइन में 7,440 लोगों को रखा गया है और उनके सैंपल्स लेकर के उनकी जांच की जा रही है। लगातार जो भी पॉजिटिव आ रहे हैं सभी जनपद उनके कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कर रहे हैं। उसके अलावा जो और भी हाई रिस्क पॉपुलेशन है उनका हम लगातार सैंपल ले रहे हैं, जिससे कि हम इन्फेक्शन को कंट्रोल में रख सकें। पूल टेस्ट लगातार चल रहा है प्रदेश में और कल पाँच पाँच सैंपल के एक हज़ार बयासी वन ज़ीरो एट टू पूल लगाए गए, जिसमें से 124 में पॉजिटिविटी पाई गई। इसी प्रकार से 10-10 सैंपल के कल 88 पूल लगाए गए, जिनमें 11 में पॉजिटिविटी पाई गई थी। आरोग्य सेतु ऐप का हम निरंतर उपयोग कर रहे हैं। अब तक हमारे स्टेट कंट्रोल रूम से जिन लोगों को आरोग्य सेतु ऐप से अलर्ट जनरेट हुआ है, वैसे इकहत्तर हज़ार सात सौ छत्तीस लोगों को कॉल किया जा चुका है। इसके अलावे हम ये डेटा जिलों के साथ भी शेयर करते हैं और जनपद के अधिकारी भी इनसे कांटेक्ट करते हैं, परंतु हम अपने स्टेट कंट्रोल रूम से लगातार इनसे हम संपर्क बना रहे हैं। आरोग्य सेतु ऐप एक ऐसा ऐप है जो आपको कोरोना वायरस से के खतरे के बारे में सतर्क करता है। अगर आप किसी संक्रमित के करीब जाते हैं तो आपको ये अलर्ट जनरेट करता है। इसलिए इस ऐप को अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो आप इसको ज़रूर डाउनलोड करें और इससे सावधानी बरत करके सतर्क रहकर अपना बचाव करें।
हमारी आशा वर्कर्स लगातार माइग्रेंट जो हमारे प्रवासी कामगार लौटे हैं उनको लगातार वो ट्रैक कर रही हैं और अब तक उनके द्वारा चौदह लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ बीस माइग्रेंट वर्कर्स को ट्रैक किया जा चुका है। इनमें चौदह सौ से अधिक लोग लक्षण वाले पाए गए जिनके सैंपल्स लेकर उनकी जांच की जा रही है। अब तक इनमें से 722 लोगों के रिजल्ट आए हैं, जिनमें से 146 धनात्मक मिले हैं, पॉजिटिव मिले हैं, अर्थात 20% से अधिक पॉजिटिविटी उनमें मिली है जिनको कि आशा वर्कर्स ने चुना है, उन्होंने उनको लक्षण के आधार पर सेलेक्ट किया है। पूरे तौर पर प्रदेश में 30 लाख से अधिक प्रवासी कामगार प्रवासी लौट चुके हैं और अब तक उनमें से हम लोगों ने अंठानवे हजार अठहत्तर लोगों की टेस्टिंग की है, प्रवासियों की, जो भी शेल्टर होम गए वहाँ से जो रैंडम सैंपल्स लिए गए या आशा वर्कर्स ने बताया या, या और भी जिस भी तरीके से किसी ने सूचना दी, कोई स्वयं भी आया, तो अब तक हम अंठानवे हज़ार अठहत्तर प्रवासियों के सैंपल ले चुके हैं, टेस्ट कर चुके हैं। उनमें से तीन हज़ार एक सौ पचासी प्रवासी कामगार पॉजिटिव आए हैं और ये एक बहुत ही आश्वस्त करने वाली बात है कि जो प्रवासी कामगार हैं उन्होंने अपने होम क्वारंटाइन का पालन बहुत ही दृढ़ता के साथ किया है। जो एक सामाजिक दायित्व का उनको पालन करना था जब वो बाहर से आए थे, उसके बाद जो होम क्वारंटाइन का पालन करना था उन्होंने उसका पालन बहुत ही दृढ़ता के साथ किया है। और इसीलिए हम लोगों ने देखा है कि गांव में जहां प्रवासी कामगार आए हैं वहां पर संक्रमण कोई विशेष नहीं फैला है। बहुत ही इक्का दुक्का गांव में हमें ये देखने को मिल रहा है कि कहीं से दूसरे केस भी आ रहे हैं, अन्यथा हमारे प्रवासी कामगारों ने अपने सामाजिक दायित्व का बहुत ही अच्छा पालन किया है। और मेरा अनुरोध है उन सभी लोगों से जो हवाई जहाज़ से प्रदेश में आ रहे हैं, जो जो सामान्य जो अब ट्रेन शुरू हो गई हैं सेवा उससे प्रदेश में आ रहे हैं और जो अपने होम क्वारंटाइन में जा रहे हैं, उन सब से मेरा अनुरोध है कि वो भी अपने सामाजिक दायित्व का अब उत्तरदायित्व का पालन करें, अपने होम क्वारंटाइन के अवधि में बाहर न निकलें। और ये भी आपको जानकारी है कि अगर आप होम क्वारंटाइन का उल्लंघन करते हैं तो ये एक दंडनीय अपराध है। एपिडेमिक्स एक्ट में आपको इसमें दंडित भी किया जा सकता है और आपको फिर वहाँ से होम क्वारंटाइन का उल्लंघन करने पर आपको फैसिलिटी क्वारंटाइन में लाकर रखा जा सकता है। इसलिए मेरा अनुरोध है कि जिनको भी होम क्वारंटाइन में रहना है वो इसका दृढ़ता से पालन करें। सर्वेलेंस की गतिविधि लगातार चल रही है और अब तक हम 16,367 इलाकों में सर्वेलेंस का कार्य कर चुके, जिसमें से 4,996 हॉटस्पॉट के इलाके हैं और 11,371।
नॉन हॉटस्पॉट के इलाके हैं। इनमें एक लाख चौदह हज़ार एक सौ नौ टीम दिवस के माध्यम से सतासी लाख चार हज़ार तीन सौ पंचानवे घरों को, हाउस हाउस होल्ड्स को सर्वेक्षण में लिया गया है, सर्वेलेंस में लिया गया है और इसमें चार करोड़ तैंतालीस लाख सत्ताईस हज़ार सात सौ उन्नीस लोग रहते हैं जिनको, जिनका कि सर्वेलेंस किया गया है। अभी तक अब लॉकडाउन खुल गया है, बहुत सारी गतिविधियां चल रही हैं, लेकिन हम सबों को इस बात को संज्ञान में लेना है, ध्यान में रखना है कि वायरस का संक्रमण या खतरा अभी टला नहीं है। वायरस का संक्रमण अभी भी मौजूद है, चल रहा है और हम सतर्क रहकर, सावधान रहकर ही इससे अपना बचाव कर सकते हैं। अभी तक इसकी कोई वैक्सीन नहीं बनी है कि हम इसको वैक्सीन लेकर के अपने आप को हम बचा सकें, तो इससे सावधान रहकर, सतर्क रहकर हमें बचाना है अपने आप को और दूसरों को भी। अपने को संक्रमित होने से बचाना है और दूसरों को भी संक्रमण नहीं होने देना है। और इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सामाजिक डिस्टेंस बनाना, सोशल डिस्टेंसिंग। दो गज की दूरी बचाव के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी, तो हम दो गज की दूरी मेंटेन करें और अपना हम बचाव करें। अपने हाथ को साबुन और पानी से हम बार-बार धोते रहें और कहीं भी सार्वजनिक स्थल पर जाएं तो अपने मुंह और नाक को हम ढकें, मास्क से ढकें, रुमाल से ढकें, दुपट्टे से ढकें, गमछे से ढकें, लेकिन उसको हम ढकें और उसके साथ अपनी प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करिए। अगर आपके शरीर में प्रतिरोधक क्षमता है तो संक्रमित होने के बाद भी आपका यह संक्रमण कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। इसके लिए आप गिलोय का सेवन करिए, गर्म पानी का सेवन करिए, नीम की पत्ती का सेवन करिए, आप तुलसी, अदरक, काली मिर्च के काढ़े का सेवन करिए, अजवाइन के अर्क का सेवन करिए, व्यायाम करिए, योगाभ्यास करिए, प्राणायाम करिए, जिससे कि आपके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता अच्छी हो, ताकि संक्रमण आपका कुछ भी न कर पाए। आप सावधान रहकर, सतर्क रहकर इससे बच सकते हैं। स्वयं को भी बचाइए और दूसरों को भी बचाइए। अपने सामाजिक दायित्व का पालन करिए और ध्यान रखिए कि संक्रमण का खतरा अभी टला नहीं है, संक्रमण अभी हो रहा है, इसलिए हमें सावधान रहकर, सतर्क रहकर अपना बचाव करना है। अब मैं अनुरोध करूंगा अपर मुख्य सचिव गृह से कि वो आगे की सब बातें बताएं।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज टीम 11 की बैठक में विशेष रूप से 75 जनपदों में जो ट्रूनेट मशीन है जिससे टेस्टिंग होती है कोविड की, उसको इस संदर्भ में आज बैठक आयोजित की। 75 जनपदों में चिकित्सा विभाग द्वारा विभिन्न अस्पतालों में, विभिन्न मेडिकल कॉलेजेस में सिंगल स्लॉट, डबल स्लॉट और फोर स्लॉट की मशीनें उपलब्ध कराई हैं। और आपको मालूम है कि ये मशीनें खुद राज्य सरकार का जो सरकारी जहाज़ है, ये आज भी एक गोवा से लेकर जो है इन मशीनों को आया है। और विशेष रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी ने जहाज़ भेजा कि कई दिन लग जाते हैं रोड से आने में और तत्काल पंद्रह तक हर हालत में चूंकि इनको इम्प्लीमेंट करना है, तो आज ही सुबह सरकारी जहाज़ गोवा गया है और गोवा से वापस लेकर आया है। इन मशीनों में टेस्टिंग का परिणाम जो आता है उसका फ़ायदा ये होता है कि निजी अस्पतालों में और सरकारी अस्पतालों में जहां इमरजेंसी हो रही है, तत्काल ये पता लग जाता है कि फला मरीज कोविड से ग्रसित है या नहीं है। अगर नहीं है तो ये कंफर्म हो जाता है, अगर है तो फिर आगे के टेस्ट जो रूटीन के हैं वो किए जाते हैं। तो इन मशीनों का विशेष लाभ हमारे प्रदेश में लिया जा रहा है। मुख्यमंत्री जी ने नॉन कोविड अस्पतालों में और दुरुस्त करने के लिए व्यवस्था और चिकित्सा संस्थानों की व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए ये निर्देश दिया है कि माननीय मंत्रीगण यानी चिकित्सा शिक्षा मंत्रीगण और चिकित्सा मंत्री जी से निवेदन किया है कि वो संवाद सभी अस्पतालों से बनाकर रखेंगे, जिससे ये जानकारी होती रहे कि इन अस्पतालों में किस प्रकार की व्यवस्था है और कैसे उसको हम और बेहतर कर सकते हैं। इमरजेंसी की मरीजों को संख्या में बढ़ाया जाए, इमरजेंसी में नियमित रूप से इमरजेंसी की जाए, किसी को भी किसी अस्पताल में वेट ना करना पड़े और किन्हीं अस्पताल में मना न हो, हो पाए, ये व्यवस्था देखने का निर्देश मुख्यमंत्री जी ने संबंधित प्रमुख सचिव गण को भी दिया है, जिससे कि किसी भी मरीज को कोई दिक्कत ना आए। माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस बात पर भी विशेष बल दिया है कि जो मृत्यु दर अभी है इसको और कम किया जाए। हालांकि उत्तर प्रदेश की जो मृत्यु दर है वो पूरे देश में काफ़ी कम है, जनसंख्या की दृष्टि से, संख्या की दृष्टि से भी कम है। फिर भी कोशिश ये होनी चाहिए कि जो भी मरीज़ हो, जरा भी उसको लक्षण मिल जाए, तुरंत उसको अस्पताल ले जाकर उसका इलाज शुरू करना चाहिए, जिससे कि समय रहते इलाज हो जाए।
इसके लिए उन्होंने कहा है कि जो भी डॉक्टर हैं वो समय समय पर अस्पताल में राउंड भी लेते रहें, दो बार कम से कम राउंड लें और निरंतर मरीजों की मॉनिटरिंग भी करें। सफाई व्यवस्था, प्रॉपर समय पर दवा, शुद्ध और सुपाच्य भोजन भोजन और पीने का गुनगुना पानी, ये अस्पतालों में अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए। मुख्यमंत्री जी ने कामगारों और श्रमिकों को रोजगार दिलाने के लिए आगामी छः माह की अवधि में यह निर्देश दिया है सभी अधिकारियों के 10 लाख से अधिक प्रथम चरण में अवसर दिलाने की एक कार्य योजना तैयार की जाए। मुख्यमंत्री जी ने मंडी को भी आगे विकसित करके एयरपोर्ट के हब के रूप में, यानी मंडियों से जो पेरिशेबल आइटम्स हैं, आम है, बाकी चीज़ें हैं, वो विदेशों में भेजी जा सकें, ये निर्देश उन्होंने दिया है। पुलिस बल के संक्रमण पर विशेष रूप से प्रयास गृह विभाग की तरफ से डीजीपी और डीजीपी मुख्यालय को धनराशि भी दी गई है पुलिस प्रोटेक्शन के लिए। फिर भी डीजीपी महोदय द्वारा विशेष रूप से पूरे प्रदेश में सभी अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जो भी पुलिस पर्सनल जहां भी लगे हैं, चाहे वो रेगुलर पुलिस के हों, पीएसी के हों, चाहे वो रेलवे की पुलिस हो, सभी में प्रॉपर इक्विपमेंट लेकर, ग्लव्स, मास्क लेकर, आवश्यकता पड़ने पर पीपीई लेकर जो है वो कहीं ना कहीं अपने को प्रोटेक्ट करें। तो पुलिस के इन्फेक्शन को काफ़ी प्रदेश में सीमित रखा गया है और काफ़ी मात्रा में, काफ़ी संख्या में जो हमारे पुलिस बल है वो ठीक भी हो गए हैं। जेल के संक्रमण के लिए भी मुख्यमंत्री जी ने निर्देशित किया है और आपको मालूम है कि हमारे यहाँ जो भी जेल में दाखिल होता है वो पहले अस्थाई जेल में जाता है, उसकी टेस्टिंग हो जाती तभी वो स्थायी जेल में जाता है। तो ये निर्देश उन्होंने दिया है कि जेलों में ये दोहरी व्यवस्था जरूर रहे, जिससे एकदम से कोई भी व्यक्ति, संक्रमित व्यक्ति जेल में सीधे ना पहुंचने पाए। मुख्यमंत्री जी ने पब्लिक एड्रेस सिस्टम को और मजबूत करते हुए जनपदों में, पब्लिक प्लेसेस में लोगों को चीज़ों से आगाह करने के लिए, कोरोना से बचने के लिए जो है हर हालत में पब्लिक एड्रेस सिस्टम को लागू कर लोगों को सुनवाई देना चाहिए, उनको जो है अपील करनी चाहिए कि वो किसी न किसी रूप में इस बीमारी से बचें। कंटेनमेंट जोन में कोई भी कार कर्मी वहाँ से आगे पीछे ना हो, वहाँ से बाहर ना आए, ये निर्देश पहले ही थे। इन निर्देशों का भी पालन करने का मुख्यमंत्री जी ने आदेश दिया है।
कल आपको संज्ञान में है कि हमारे प्रदेश की कैबिनेट ने माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में नया अधिनियम गोवध निवारण संशोधन अधिनियम 2020 पारित किया है। गोवध निवारण अधिनियम में और अधिक सुदृढ़ किया है, संगठित रूप से जो है इसको प्रभावी किया गया है, जिससे कि गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश लागू किया जा सके। इस आदेश में, इस अधिनियम में नया जो अध्यादेश लाना है उसमें मैक्सिमम जो पनिशमेंट है वो 10 साल तक कर दी गई है, पहले 7 साल तक की ही थी। मैक्सिमम जो दंड है वो 5 लाख रुपए तक बढ़ाकर कर दिया गया है। इसमें यह भी व्यवस्था की गई है कि यदि किसी गौ संपदा को हानि पहुंचाई जाती है तो उस पर भी कार्रवाई की जा सकती है। इसमें ये प्रोविज़न किया गया है कि यदि कोई वाहन गलत इस्तेमाल होता है तो उसको जब्त किया जा सकता है। निर्देश माननीय मुख्यमंत्री जी ने दिए हैं कि जो भी गौवध से जुड़े हुए व्यक्ति हैं जिनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया जाता है, उन पर निश्चय ही जहां भी एक से अधिक मुकदमे हैं और गैंगस्टर एक्ट के परिधि के विदिन आता है तो उन पर जो है और गंभीर कार्रवाई करते हुए उनकी संपत्ति भी जब्त की जाए, क्योंकि इस तरह की प्रवृत्ति से प्रदेश को जो है किसी भी रूप में जीरो टॉलरेंस अपनाते हुए इन सब चीज़ों को दूर करना है। हमारा प्रदेश कृषि प्रधान प्रदेश है, ऐसे में इस अधिनियम को और मजबूत करने की आवश्यकता महसूस की गई थी। कल कैबिनेट ने माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में ये निर्णय लिया है और जल्दी ही ये अध्यादेश प्रदेश में लागू होगा। मैं ये भी बताना चाहूँगा कि एक एक दो हज़ार बीस से आठ छः दो हज़ार बीस तक कुल प्रदेश में 1324 मुकदमे पंजीकृत करके 4326 अभियुक्तों को, को का जो प्रकाश में आए हैं, उनमें से अड़तीस सौ सड़सठ, तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। एक अभियान चलाकर पुलिस ने जो है ये कार्रवाई की गई है और इन मामलों में आठ सौ सड़सठ मामलों में चार्जशीट भी अब दाखिल कर दी गई है और 44 मामले में गौवध अधिनियम के मामलों में जो है एनएसए की कार्रवाई भी की गई है। गैंगस्टर के अंतर्गत दो हज़ार एक सौ सत्तानवे मामलों में कार्रवाई की गई है और गुंडा एक्ट के अंतर्गत 1823 मामलों में कार्रवाई की गई है और 421 मामलों में हिस्ट्री शीट भी खोली गई है। गौवध अधिनियम के अंतर्गत बहुत सख्त कार्रवाई प्रदेश में चल रही है और इस पर हर हालत में कोई भी टॉल-, जीरो टॉलरेंस रखते हुए किसी भी ऐसे अपराधी के विरुद्ध कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। हम ये भी आपको बताना चाहेंगे कि अभी तक प्रदेश में गृह विभाग द्वारा जो सूचना संकलित की है पुलिस के माध्यम से तिरसठ हज़ार आठ सौ दस एफ I R दर्ज कर दी गई हैं, तिरपन हज़ार छः सौ इकहत्तर वाहन सीज कर दिए गए हैं, सत्ताईस करोड़ अड़तालीस लाख रुपया जमा कर दिया गया है।
दो हज़ार दो लाख बानवे हज़ार आठ सौ साठ वाहनों को आवश्यक सेवाओं के लिए परमिट जारी कर दिया गया है। छः सौ बानवे एफ I R दर्ज कर दी गई हैं। तीन सौ तेईस लोग एफ I R जमाखोरी या कालाबाजारी में गिरफ्तार किए गए हैं। फेक न्यूज़ पर चौदह सौ अट्ठारह मामले आए हैं, जिनमें जो है कल तीन ट्विटर के, पाँच फेसबुक के और दो टिकटॉक के मामले आए हैं। हर हालत में हॉटस्पॉट्स पर पूरी व्यवस्था बनाए रखने के लिए, सप्लाई व्यवस्था बनाए रखने के लिए निर्देश दिए गए हैं। हॉटस्पॉट्स की संख्या अब दो हज़ार साठ हो गई है, जिसमें सात सौ अड़सठ थाने हैं, नौ लाख इक्यानवे हज़ार मकान हैं और छप्पन हज़ार चौंसठ, छप्पन लाख चौंसठ हज़ार लोग इनमें लॉकडाउन के अंतर्गत कंटेनमेंट जोन में हैं। हर हालत में कंटेनमेंट जोन में किसी भी एक्टिविटी को, कोई भी एक्टिविटी को अलाउड नहीं है। केवल स्वास्थ्य की एक्टिविटी, सुरक्षा की एक्टिविटी, सप्लाई की एक्टिविटी और सफाई की एक्टिविटी वहाँ अलाउ की गई है। इसके साथ साथ अब तक प्रदेश में जो किचन, सामुदायिक किचन संचालित हैं वो एक सौ एक रह गए हैं, क्योंकि अब लॉकडाउन खुल गया है तो अब एक सौ एक किचन रह गए हैं और अभी भी पाँच हज़ार आठ सौ छियानवे क्रय केंद्र गेहूं के कार्यरत हैं और कुल अब तक तीन सौ इकहत्तर पॉइंट फोर थ्री लाख क्विंटल गेहूं की खरीद हुई है, जिसमें से बयासी पॉइंट सिक्स जीरो लाख मंडी में और दो सौ अट्ठासी पॉइंट एट थ्री लाख क्विंटल गेहूं न्यूनतम समर्थन मूल्य पर क्रय किया गया है। अब तक तैंतीस लाख साठ हज़ार लोगों को एक हज़ार एक हज़ार रुपये तक बांटा गया है, जिसमें तीन सौ पैंतीस करोड़ तीन सौ पैंतीस पॉइंट नाइन नाइन करोड़ रुपए की धनराशि बांट दी गई है। राजस्व विभाग के माध्यम से यदि कोई भी श्रमिक ऐसा है, कोई भी कामगार हमारे प्रदेश में है, हम अपील करना चाहेंगे कि जन सुनवाई पोर्टल पर अथवा राजस्व विभाग के वन ज़ीरो सेवन ज़ीरो के हेल्पलाइन पर कोई भी व्यक्ति अगर प्रदेश से बाहर जाना चाहता है फ़ोन कर सकता है, जिससे कि उनका समाधान हम कर सकें। अंत में अब तक सोलह सौ तैंतालीस ट्रेन हमारे प्रदेश में आ चुकी हैं। लगभग बाईस लाख अठारह हज़ार लोग ट्रेनों से आ चुके हैं। अब ट्रेन, ट्रेनों की आने की संख्या काफ़ी सीमित हो गई है और फिर भी ये निर्देश माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेशों के अंतर्गत दिए गए हैं कि यदि कोई भी प्रदेश हमारे प्रदेश में अपने श्रमिक या कामगार हमारे प्रदेश के भेजना चाहेगा तो हम स्वीकार करेंगे और हर प्रदेश को पत्र भेजकर ये निवेदन किया गया है। और अगर हमारे प्रदेश में कोई भी व्यक्ति अपने निवास प्रदेश में जाना चाहता है तो या तो जनसुनवाई पोर्टल पर अपना नाम दर्ज करा सकता है या 1070 पर फ़ोन करके अपनी बात बताकर उनको अपने प्रदेशों में वापस भेजा जा सकता है। सभी जिलाधिकारियों को भी निर्देश दिया गया है कि हर हालत में कोई भी श्रमिक या कामगार अन्य प्रदेश का अगर हमारे प्रदेश में है तो उसको अपने निवास स्थान पर सुरक्षित रूप से सकुशल और प्रॉपर सम्मान के साथ भेज दिया जाए। धन्यवाद। जय हिंद।